दोस्तों, मैं कमल धीमान KD learning hub में आपका स्वागत करता हूं। तो जैसे कि हम लोग पहले भी UKPCS के प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व करवा चुके हैं, ठीक है, उसी तरह से आज 2012 का पेपर सॉल्व करने हम लोग जा रहे हैं, ठीक है। तो जो जिन लोगों का 3 तारीख को पेपर है, 3 अप्रैल को पेपर है, उन लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो वो जरूर देखें, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। किस राजवंश ने उत्तर भारत का शासन नहीं किया है? तो उत्तर भारत का शासन जो है चालुक्य वंश ने नहीं किया था, बाकी राजपूत, गुप्त और मौर्य इन तीनों ने कर रखा है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? ए आंसर होगा इसका, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। मौर्य काल में शिक्षक ग्रहण करने का सबसे सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन सा था? तो तक्षशिला था सबसे प्रसिद्ध केंद्र, ठीक है। सॉरी, ए ऑप्शन होगा इसका आंसर, ठीक है। और इसमें ये विश्व का एक ऐसा विश्वविद्यालय था जिसमें 10,500 लोग से अधिक छात्र जो है शिक्षा ग्रहण करते थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान अश्वघोष किसके समकालीन थे? तो अशोक के थे, नागार्जुन के थे, या कनिष्क के थे, हर्ष के थे? तो ये ऑप्शन सी होगा, ये कनिष्क के समकालीन थे, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। एलिफेंटा की प्रसिद्ध गुफा मंदिरों का संबंध था, तो किस वंश से संबंध था? तो इसका राष्ट्रकूट से संबंध है, ठीक है। एलिफेंटा प्रसिद्ध गुफाओं मंदिरों का संबंध जो है राष्ट्रकूट वंश से है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। हुमायूं नामा का लेखक कौन था? तो हुमायूं नामा का लेखक जो है गुलबदन बेगम थी, इसका ऑप्शन सी होगा, ठीक है आंसर। आगे बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से किस स्थान पर मानव के साथ कुत्ते को दफनाए जाने का साक्ष्य मिला है? तो ये बुर्ज होम में मिला है, ठीक है। मानव के साथ कुत्ते को दफनाया गया था, ठीक है। और ये इस टाइम पे कहाँ पर है? तो ये पाकिस्तान में पड़ता है शायद, ठीक है। ये पाकिस्तान में नहीं, कश्मीर में पड़ता है, जम्मू कश्मीर में पड़ता है, इंडिया में ही है। हाँ, निम्न में से कौन सा वेद सबसे प्राचीन है? ठीक है, तो कौन सा वेद है? तो ऋग्वेद सबसे प्राचीन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। लोथल कहाँ है? गुजरात में है लोथल, ठीक है। और ठीक है, गुजरात के अहमदाबाद जिले में है, ठीक है, भोगवा नदी के किनारे, भोगवा नदी के तट पर है, ठीक है ये लोथल। तो ये भी क्वेश्चन बन सकता है आपको, लोथल से कौन सी नदी संबंधित है? तो भोगवा नदी संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग कत्ले आम किस शहर में हुआ था? तो ये अमृतसर में हुआ था और ये 13 अप्रैल 1919 में, ठीक है। किसके उसमें हुआ था? डॉक्टर सतपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के विरोध में जो है प्रदर्शन कर रहे थे, तो जनरल डायर ने यह गोलियां चलवाई थी, ठीक है।
1000 से भी ज़्यादा लोग मरे थे उसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, महमूद गजनवी के साथ भारत आने वाला प्रसिद्ध इतिहासकार कौन था? तो महमूद गजनवी के साथ में कौन आया था? तो अलबरूनी आया था, ठीक है। कौन आया था? अलबरूनी आया था। खानवा के युद्ध में कौन पराजित हुआ था? तो खानवा के युद्ध में राणा सांगा पराजित हुआ था। किससे पराजित हुआ था खानवा के युद्ध में राणा सांगा? हाँ, तो बाबर से पराजित हुआ था, ठीक है। किससे? बाबर से। आगे बढ़ेंगे। प्लासी का युद्ध मैदान कहाँ है? तो ये पश्चिम बंगाल में है, ठीक है। और प्लासी का युद्ध किस किस के बीच में हुआ था? तो सिराजुद्दौला से किसका हुआ था? तो अंग्रेजों के बीच में और सिराजुद्दौला के बीच में ये प्लासी का युद्ध हुआ था 1775 में, ठीक है। कौन था? रॉबर्ट क्लाइव के साथ में हुआ था युद्ध, ठीक है। और जिसमें विजय कौन हुआ था? रॉबर्ट क्लाइव ही हुआ था, ठीक है। हल्दी घाटी का युद्ध किस वर्ष में हुआ था? तो सबसे पहले ये जान लेंगे कि हल्दी घाटी का युद्ध किस किस के बीच में हुआ था। तो ये जो है अकबर और किसके बीच हुआ था? महाराणा प्रताप को बंदी बनाने के लिए किया गया था, ठीक है। ये तो इसको बोला जा सकता है कि अकबर और महाराणा प्रताप के मध्य हुआ था, लेकिन इसकी जो सेनापति थे, सेना नायक थे जिसको बोलते हैं, तो इनका जो नेतृत्व किया था मुगलों की तरफ से वो आसफ खान और मान सिंह द्वारा किया गया था, ठीक है। और कब हुआ था? तो ये 1576 में हुआ था। पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठाओं को हराया गया। तो किसने हराया था मराठाओं को? तो अफगानों ने हराया था, ठीक है। अहमद शाह अब्दाली ने जो है सदाशिव भाव को हराया था, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। प्लासी का युद्ध मैं बता चुका हूँ। अंग्रेजों के विरुद्ध भारत छोड़ो आंदोलन की घोषणा किस वर्ष की गई थी? ठीक है, तो अंग्रेजों के जो विरुद्ध भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया गया था तो 1942 में जो है ये स्टार्ट किया था। और ये नारा जो सबसे पहले मुंबई के ग्वालियर टैंक में दिया गया था, ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन का। और इसी में जो महात्मा गांधी जी ने भी नारा दिया था करो या मरो का, ठीक है, करो या मरो का। तो अब बात ये आती है कि भारत छोड़ो का नारा किसने दिया था? तो भारत छोड़ो का नारा जो दिया था वो किसने दिया था, ये भी हमारे लिए यूसुफ मेहरोली ने दिया था, ठीक है। किसने दिया था? यूसुफ मेहरोली ने दिया था, ठीक है। और इसी में जो है प्रधानमंत्री ने इसी के 78 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में एक नारा और दिया है, करेंगे और करके रहेंगे, ठीक है। ये करंट से रिलेटेड है। वह महिला जिसने अवध में 1857 की क्रांति का नेतृत्व किया था, तो बेगम हजरत महल ने किया था, ठीक है। अवध से बेगम हजरत महल ने किया था। और बात करूँ रानी लक्ष्मीबाई ने झांसी से किया था, ठीक है। और चलिए आगे बढ़ेंगे। महात्मा गांधी का पहला आमरण अनशन कब प्रारंभ हुआ था? तो महात्मा गांधी का जो पहला आमरण अनशन था वो कम्युनल अवार्ड के समय शुरू हुआ था, ठीक है। कब शुरू हुआ था? कम्युनल अवार्ड के टाइम पे शुरू हुआ था।
भारत की स्वतंत्र प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो कौन थे? जेबी कृपलानी थे, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। 1908 में 6 वर्ष की कारावास की सजा स्वतंत्रता संग्राम के किस उग्रवादी नेता को दी गई थी? तो बाल गंगाधर तिलक को दी गई थी। ये एक उग्रवादी नेता थे, उग्र दल के नेता थे, ठीक है, ये गरम दल के नेता थे। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को किस बात केस में फांसी की सजा सुनाई गई थी? तो किस बात केस में फांसी की सजा सुनाई गई थी? इनको लाहौर षड्यंत्र केस में सुनाई गई थी सजा, ठीक है, 8 अप्रैल 1929 में, ठीक है। कब सुनाई गई थी? 1929 में, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। किस वायसराय की हत्या उसके कार्यकाल में की गई थी? तो लॉर्ड मेयो की हत्या जो है उसके कार्यकाल में कर दी गई थी, किसी अफगानी शेर अली ने की थी 1872 में, ठीक है, और चाकू मार के हत्या कर दी थी। लेकिन लॉर्ड मेयो ने बहुत सारी चीज़ें जो है इंडिया में की थी, तो भारत में जनगणना के जनक इन्हीं को माना जाता है, ठीक है। सबसे सर्वप्रथम इन्होंने की थी जनगणना 1872 में, इन्होंने सबसे पहले जो है जनगणना इन्होंने करवाई थी, ठीक है, और जनसंख्या बोर्ड का गठन किया इन्होंने, और लॉर्ड मेयो के ही शासनकाल में कृषि विभाग की भी स्थापना हुई थी, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। भारतीयों के विरोध के कारण बंगाल को फिर से कब एकीकृत कर दिया गया था? तो 1911 में कर दिया गया था, ठीक है, 1911 में फिर से जो है एकजुट कर दिया गया था जब भारतीयों का विरोध हुआ था, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के संस्थापक कौन है? तो ये सरोजनी नायडू हैं, ठीक है। और मुस्लिम लीग ने भारत के विभाजन की मांग का प्रस्ताव अपने किस अधिवेशन में किया था? तो ये लाहौर अधिवेशन में किया था, ठीक है। British East India Company Mumbai किस लिए था? Sorry, British East India Company ने मुंबई किससे लिया था? ठीक है, तो किससे लिया था? तो ये तो फ्रांसीसियों से लिया था, ठीक है। तो ऑप्शन बी आंसर इसका सही हो जाएगा। और कब? चलिए, 1838 ईस्वी में स्थापित भारत का प्रथम राजनीतिक संगठन था। तो प्रथम राजनीतिक संगठन कौन सा था? तो जमींदारी एसोसिएशन था, ठीक है, प्रथम राजनीतिक संगठन। महात्मा गांधी ने अपनी आत्मकथा मूल रूप में लिखी है, ठीक है, तो वो गुजराती में लिखी है, ठीक है, अपनी आत्मकथा my experience with truth जो गुजराती में लिखी गई है। भारत में पहली रेलवे लाइन कब शुरू की गई थी? तो 1853 में शुरू की गई थी और लॉर्ड डलहौजी के समय तक, उस टाइम पे लॉर्ड डलहौजी गवर्नर थे, ठीक है, और थाने से मुंबई तक शुरू की गई थी। चलिए आगे बढ़ेंगे। महात्मा गांधी के राजनीतिक जीवन में निम्नलिखित घटनाओं का क्या सही कालानुक्रम है? ठीक है, तो चंपारण सत्याग्रह सबसे पहले हुआ था या कौन सा हुआ था? तो इसका ऑप्शन बी होगा, सबसे पहले जो हुआ था वो चंपारण सत्याग्रह ही हुआ था। उसके बाद खेड़ा आंदोलन हुआ था, ठीक है, then उसके बाद में अहमदाबाद मेल हड़ताल हुई थी और उसके बाद में असहयोग आंदोलन किया गया था, ठीक है, तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा।
ठीक है। निम्न में से कौन उदारवादी नहीं था? तो कौन से उदारवादी नहीं थे? तो उदारवादी ये बाल गंगाधर तिलक जो थे ये उग्रवादी थे, ये गरम दल के नेता थे, बाकी सब उदारवादी दल के नेता थे। आगे बढ़ेंगे, देख लो यहाँ पे दिखा दिया गया है, सबसे इसमें मैचिंग कराना है हमें, ठीक है। तो महात्मा गांधी दांडी मार्च से संबंधित हैं, ठीक है, सब जानते हैं। खान अब्दुल खान बखार ये लाल कुर्ती से संबंधित हैं। जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस अधिवेशन से संबंधित हैं, ठीक है। और वल्लभ भाई पटेल बारदोली सत्याग्रह से संबंधित हैं, ठीक है। चलिए आगे, तो इसका क्या बन जाएगा? फर्स्ट का ए, डी आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है। दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप, दुनिया का सबसे बड़ा ग्रीनलैंड के बाद द्वीप है, तो कौन सा है? तो ये न्यू गिनी है, ठीक है। निम्नलिखित में से किसे ओशिनिया के नाम से अभिहित देशों के भौगोलिक समूहों में सम्मिलित किया गया जाता है? तो किसको किया जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया को किया जाता है, ठीक है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाता है। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक के ने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की सेवा के उद्देश्य से कौन सा समाचार पत्र प्रारंभ किया था? तो इन्होंने केसरी समाचार पत्र जो है शुरू किया था, ठीक है। निम्नलिखित में से किसे, सो ये हो गया 36, 37 को देखते हैं। निम्न में से कौन सा देश आयरन तेल के बीज का सबसे बड़ा उत्पादक व निर्यातक है? तो ये भारत ही है, ठीक है। 65% जो है पूरे विश्व का ये उत्पादन करता है। ऑस्ट्रेलिया वासी किस मौसम में क्रिसमस मनाते हैं? तो ये गर्मियों के मौसम में जो है क्रिसमस मनाते हैं। ऑप्शन बी इसका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्वाधिक भंगुर परिस्थितियां तंत्र है जो वैश्विक तापमान द्वारा सबसे पहले प्रभावित होता है? तो ऑप्शन इसका ए हो जाएगा, आर्कटिक एवं ग्रीनलैंड हिमचादर, ठीक है। पृथ्वी का भूमध्य रेखा की कुल लंबाई लगभग कितनी होगी? तो 40,075 है, ठीक है, इसकी किलोमीटर, लेकिन इसमें 40,000 दे रखा तो इसी को लेंगे। इनमें से कौन ग्रेट लेक्स का हिस्सा नहीं है? तो बियर जो है ग्रेट लेक्स का हिस्सा नहीं है, बाकी सुपीरियर, यूरेन और मिशिगन ये एक ग्रेट लेक्स का जो है हिस्सा है सारी, ठीक है। बियर लेक कनाडा में स्थित है झील, ठीक है। भारत में सबसे बड़ा जलप्रपात जोग प्रपात किस नदी पर बना है? तो ये शरावती नदी पर बना है, ठीक है। कहाँ पर है? महाराष्ट्र में कर्नाटक की सीमा पर। भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की राज्यों की संख्या कितनी है? तो फिलहाल तो 8 है, जो जिस समय का ये क्वेश्चन है उस समय 7 थी, ठीक है। अब लद्दाख, जम्मू कश्मीर और लद्दाख को अलग एक यूनियन टेरिटरी में कन्वर्ट कर दिया गया है स्टेट से, और दमन, नागर हवेली और दमन एंड दीव को मर्ज कर दिया गया है, ठीक है। किसी जगह का स्थानीय समय 6 प्रातः है, जबकि ग्रीनविच मीन टाइम GMT के टाइम के अकॉर्डिंग 3 प्रातः 3 AM है, उस जगह की देशांतर रेखा क्या होगी? तो उस जगह की देशांतर रेखा पूर्व 45 डिग्री पूर्व होगी।
ब्लैक पगोडा कहाँ है? तो ब्लैक पगोडा कोणार्क के को बोला जाता था पहले, ठीक है, इसी को बोला जाता था, ठीक है। सूर्य मंदिर जो था, सूर्य मंदिर को ही जो है पहले ब्लैक पगोडा बोला जाता था। तो ये कहाँ पर है? कोणार्क में। निम्नलिखित भारतीय द्वीपों में से कौन सा द्वीप एवं भारत एवं श्रीलंका के मध्य में है? तो रामेश्वरम है, ठीक है, इसका ऑप्शन सी हो जाएगा। भारत और श्रीलंका के मध्य में रामेश्वरम है। हमारे जैव मंडल का सबसे बड़ा भाग, सॉरी, हमारे जल मंडल का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? तो ये प्रशांत महासागर है, ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। भारत का निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र उच्च तीव्रता की भूकंपीय मेखला में नहीं आता है? तो ये कौन सा नहीं आता है? तो कर्नाटक का पठार नहीं आता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। निम्न में से किस प्रदेश में अभ्रक संसाधन सर्वाधिक है? तो कौन से प्रदेश में सबसे अधिक अदरक संसाधन है? तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए राजस्थान हो जाएगा, ठीक है, ए राजस्थान। दुलहस्ती बिजली स्टेशन किस नदी पर स्थित है? दुलहस्ती बिजली स्टेशन किस नदी पर है? तो ये किस नदी पर है? गंगा नदी पर है, ठीक है, नहीं सॉरी, चिनाब नदी पर है, ठीक है। दुलहस्ती बिजली स्टेशन चिनाब नदी पर है, ठीक है। कहाँ पर है ये? तो ये जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ा जिले में है, ठीक है, किश्तवाड़ा जिले में है। शिवालिक श्रेणियों की ऊंचाई है, तो कितनी है शिवालिक श्रेणियों की ऊंचाई? तो 850 से 1200 मीटर के मध्य में इनकी ऊंचाई है। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त को निम्न में से किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो ये राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है इनको, ठीक है। कौन से आर्टिकल में नियुक्त किया जाता है? तो 324 से 329 तक निर्वाचन से संबंधित है, ठीक है, आर्टिकल भाग 15 में। हाँ, कितने भारतीय प्रदेशों से होकर कर्क रेखा गुजरती है? तो कौन से प्रदेशों से होकर गुजरती है? 8 राज्यों से होकर गुजरती है। कौन कौन से? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा एवं मिजोरम, ठीक है, इन सब राज्यों से कर्क रेखा होकर गुजरती है। संसद में पहला लोकपाल विधेयक कब रखा गया था? तो कब रखा गया था? तो संसद में पहला जो लोकपाल विधेयक था 1968 में रखा गया था, ठीक है, पहला विधेयक बिल, लोकपाल विधेयक। किस राज्य में बौद्ध स्थल ताबो मठ अवस्थित है? तो यह हिमाचल प्रदेश में ताबो मठ स्थित है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। असोम मानस अभ्यारण्य जाना जाता है, तो किस चीज़ के लिए? बाघों के लिए जाना जाता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। संविधान का कौन सा अनुच्छेद दोष सिद्ध के संबंध में अभियुक्तों को दोहरे दंड एवं स्वयं अभिशासन से संरक्षण प्रदान करता है? तो ऑप्शन डी हो जाएगा इसका, तो ये आर्टिकल 20 में करता है, ठीक है, फंडामेंटल राइट में। चलिए, संसद की सम्मिलित बैठक की अध्यक्षता की जाती है, तो किसके द्वारा की जाती है? तो लोकसभा के स्पीकर के द्वारा की जाती है इसकी सम्मिलित बैठक, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे इसको।
भारत के कंप्ट्रोलर और ऑडिट जनरल CAG की रिपोर्ट पर परीक्षण निम्न में से कौन सी संसदीय समिति के द्वारा किया जाता है? तो किसके द्वारा किया जाता है? तो ये पब्लिक अकाउंटेंट्स कमेटी के द्वारा किया जाता है। ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। 11वीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य भाव क्या है? तो क्या था? तीव्रता एवं अधिक सम्मिलित वृद्धि, ये था। ठीक है, ऑप्शन डी इसका आंसर होगा। भारतीय संविधान के अनुसार संपत्ति का अधिकार है, तो पहले वो मौलिक अधिकार था संपत्ति का अधिकार, लेकिन अभी जो है वो विधिक अधिकार बना दिया गया है। ठीक है, आर्टिकल 300A में डाल दिया गया है इसको, 44वें संविधान संशोधन से 1978 में किया गया था ये। ठीक है, और 300A में डाल दिया गया है। तो अब टोटल फंडामेंटल राइट्स कितने हैं? 6 हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। भारत के संविधान के अंतर्गत ग्राम पंचायतों का गठन, तो ये किसके निदेशक सिद्धांत है? ठीक है, ऑप्शन इसका सही होगा सी। आगे बढ़ें। बेरोजगारी समस्या में गरीबी बढ़ती है क्योंकि मुद्रास्फीति की दर बढ़ती है। ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। भारत में अधिकांश बेरोजगारी है, तो कैसी बेरोजगारी है? तो संरचनात्मक बेरोजगारी है भारत में। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र मानव विकास सूचकांक किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो ये जो किया गया था महबूब उल हक के द्वारा किया गया था। ठीक है, ये पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तानी अर्थशास्त्री थे। 1 रुपए के भारतीय नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? ये क्वेश्चंस इतनी बार पूछा जा चुका है हर एक एग्जाम में अलग अलग तरीके से। ठीक है, तो इसको तो रटी लो, बेहतर होगा। सचिव, वित्त मंत्रालय के सचिव के हस्ताक्षर उस पर किए जाते हैं। ठीक है, 1 रुपए के नोट पे। भारत में राष्ट्रीय आय के प्रकलन तैयार किया जाते हैं, तो कैसे दिया? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा, CSO द्वारा किए जाते हैं। ठीक है, किसके द्वारा किए जाते हैं? CSO के द्वारा किए जाते हैं। और इसकी स्थापना सरकार द्वारा 1951 में की गई थी। ठीक है, मुख्यालय कहाँ पर है? तो नई दिल्ली में CSO का। आगे बढ़ेंगे। वर्ग आंकड़ों के लिए माध्यिका का सूत्र निर्भर करता है, किस पर करता है? तो इंटरटिव विधि के द्वारा किया जाता है। निम्न में से एक भारतीय कृषि की विशेषता नहीं है, तो कौन सी नहीं है? बड़े खातों की प्रधानता। ठीक है, ये बड़े खेतों की प्रधानता जो है ये नहीं है विशेषता उसकी। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो 1935 में हुई थी। ठीक है, ज्यामितिक माध्य भी प्रयोग किया जाता है निम्न ज्ञात करने के लिए। ज्यामितीय माध्य भी प्रयोग किया जाता है, क्या ज्ञात करने के लिए किया जाता है? तो जनसंख्या वृद्धि बिल्कुल किया जाता है, और वृद्धि दर GNP के लिए भी किया जाता है। ठीक है, तो GNP दोनों सही हो जाएंगे, इसका ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। दो सारणियों का सामान्य मध्य दो सारणियों का समान माध्यिका एवं बहुलक है तो क्या होगा? समान मूल्य होगा, ठीक है, समान मूल्य नहीं होंगे तो समान मूल्य, ए ऑप्शन इसका सही होगा, समान मूल्य होगा। भारत में निम्न में से प्रत्यक्ष कर कौन सा नहीं है? तो कौन सा नहीं है? तो बिक्री कर जो है वो सामान्य नहीं है, सेल टैक्स जो है अप्रत्यक्ष कर नहीं हुआ। कोलेस्ट्रॉल का असामान्य स्तर संबंधित होता है तो धमनियों का कठोर हो जाना, ठीक है, इससे संबंधित है। निर्यात आयात एग्जिम बैंक का गठन भारत में किस वर्ष किया गया था? तो कब किया गया था? 1982 में कर दिया गया था, ठीक है। इन्फ्लुएंजा रोग होता है तो किसके द्वारा होता है? तो विषाणु से होता है, ठीक है। कुल राष्ट्रीय उत्पाद एवं सकल राष्ट्रीय उत्पाद है, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? राष्ट्रीय उत्पाद में मूल्य मापन, ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। एंजाइम एक है, तो क्या है एंजाइम? तो ये बायो उत्प्रेरक है एक, ठीक है। वयस्क मानव शरीर में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो ये 206 होती हैं, बच्चों वाला सवाल डाल दिया, ठीक है। निम्न में से कौन सा संक्रामक बीमारी नहीं है? तो कौन सी बीमारी जो है संक्रामक नहीं है? एड्स नहीं है, ठीक है। ये कैसी बीमारी है? विषाणु युक्त बीमारी है, विषाणु जनित बीमारी है, ठीक है। निम्न में से कौन सा अनुवांशिक अवस्था नहीं है? तो ऑप्शन सी होगा, ठीक है, इसका ऑप्शन इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, ठीक है। निम्न में से कौन सी क्रिया श्वेत बाष्पण से संबंधित है? तो बी ऊष्मा शोषक क्रिया। आगे बढ़ेंगे। शल्य क्रिया में आर्थोप्लास्टी क्या है? तो आर्थोप्लास्टी क्या है? तो कूल्हे के जोड़ का जो प्रतिस्थापन किया जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? आर्थोप्लास्टी बोलते हैं, ठीक है, प्लास्टी बोलते हैं। आगे बढ़ेंगे। रतौंधी निम्न में से किसके अल्पता के कारण होता है? तो विटामिन ए की कमी के कारण होता है, ठीक है, रतौंधी रोग। निम्न में से कौन सी क्रिया श्वेत बाष्पन से संबंधित है? तो ऑप्शन क्या होगा? ऊष्मा शोषक क्रिया, ठीक है। निम्न में से कौन सा प्रदूषण कारक जैवीय रूप से अपघटित होता है? तो कौन सा होता है? डी मल, ठीक है। जल में घुलनशील विटामिन है, तो बी ऑप्शन होगा इसका, विटामिन सी। और भौतिक विज्ञान का क्वेश्चन लेते हैं। निम्न में से कौन सा रासायनिक उर्वरक नहीं है? तो सोडियम सल्फेट जो है रासायनिक उर्वरक नहीं है इसमें, ठीक है। प्लास्टिक से कौन सी गैस उत्पन्न होती है? तो कौन सी गैस होती है उत्पन्न प्लास्टिक से? पॉलीहाइड्रोजन होती है, ठीक है। कौन सी होती है? पॉलीथिलीन होती है, सॉरी पॉलीथिलीन होती है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। कोबरा सॉरी कोबरा सर्प का विष होता है, कोबरा सर्प का विष कैसा होता है? तो तंत्रिका विषी होता है उसका। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। ठीक है, वायुयान में ब्लैक बॉक्स का क्या रंग होता है? तो वो नारंगी कलर का होता है। ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। इनमें से कौन सा उद्योग चुंबकीय स्याही गुण पहचान का प्राथमिक प्रयोग करता है? तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा बैंक। ठीक है, बैंक जो है चुंबकीय स्याही गुण पहचान MICR का यूज करता है चेक के लिए। ठीक है, किसके लिए यूज करता है? चेक के लिए यूज करता है। हाँ, कार में लगा हुआ गति मापक यंत्र निरूपित करता है, एनालॉग कंप्यूटर को निरूपित करता है, लेकिन आजकल की जितनी भी कारें आ रही हैं उसमें सब हाइब्रिड देखने के लिए मिल जाते हैं। ठीक है, तो इसका ऑप्शन मेरे हिसाब से तो हाइब्रिड होना चाहिए। पहले वाले जो थे गाड़ियों में यूज होते थे वो वैसे यूज होते थे एनालॉग, वो वैसे घूम के चलते थे, लेकिन अब हाइब्रिड आते हैं, वो डिजिटल भी होते हैं और एनालॉग भी होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। प्रकाश संश्लेषण में सूर्य के प्रकाश की कौन सी रश्मियों का पर्णहरित द्वारा सर्वाधिक उपयोग किया जाता है? तो लाल का किया जाता है। ठीक है, साधारण शब्दों में नेटवर्क का नेटवर्क कहलाता है, तो ये इंटरनेट कहलाता है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। भारतीय सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? तो परम जो है भारतीय सुपर कंप्यूटर का नाम है, लेकिन जो अभी वर्तमान में नवीनतम सुपर कंप्यूटर है इंडिया के पास में, उसका नाम प्रत्यूष है। ठीक है, मिश्र धातु में किस पदार्थ के संयोग से निष्कलंक इस्पात, ठीक है, स्टेनलेस स्टील अचुंबकीय हो जाता है? ठीक है, तो ऑप्शन बी इसका होगा क्रोमियम के। ठीक है, संगणक it means computer के आईसी मतलब जो चिप होती है उसकी निम्न में से किससे बनाया जाता है? तो वो सिलिकॉन से बनाया जाता है। ठीक है, आजकल सबसे अधिक प्रयुक्त होने वाली इनपुट डिवाइस कौन सी है? आजकल सबसे अधिक प्रयुक्त होने वाली इनपुट डिवाइस कौन सी है? तो वो कीबोर्ड है, इसका आंसर सी सही हो जाएगा। फ्रिजों में कौन सी गैस भरी जाती है? तो मैफ्रॉन भरी जाती है, बी आंसर इसका सही होगा। किस संगठन की वेबसाइट का .com अंश सूचित करता है? तो ये एक कैसा कॉमर्शियल होता है, ठीक है, एजुकेशन के लिए EDU दिया जाता है। ठीक है, जैसे कि भारतीय घाटी में राजमा और आलू की, सॉरी भागीरथी घाटी में राजमा और आलू की खेती प्रारंभ करने का श्रेय किसको दिया जाता है? तो विल्सन को दिया जाता है। ठीक है, ऑप्शन ए सही आंसर होगा इसका। वह प्रदेश जिसने अटल खाद्यान्न योजना प्रारंभ की है, तो ये उत्तराखंड ने की थी। ठीक है, अटल खाद्यान्न योजना। रमेश पोखरियाल।
इनमें से कौन सा नृत्य उत्तराखंड का नहीं है? तो तेहरा ताली जो नृत्य है वो उत्तराखंड का नहीं है, राजस्थान का है, ठीक है। उत्तराखंड की विधानसभा में किस समुदाय को नामांकित सीट प्रदान की गई है? तो एंग्लो इंडियन को की गई है, ठीक है। उत्तराखंड राज्य के किस जिले से चिपको आंदोलन प्रारंभ हुआ था? तो ये चमोली जिले से हुआ था। और किसने किया था? तो ये प्रारंभ किसने किया था? गोरा देवी ने किया था, ठीक है। अल्मोड़ा के निकट लखु ओडियार पर लाल रंग के उकेरी गई जो मानव आकृति मिली है वे किस काल की हैं? तो पाषाण काल की हैं, ठीक है। माना दर्रा स्थित है, कहाँ पर है माना दर्रा? तो ये उत्तराखंड में स्थित है, ठीक है। उत्तराखंड की किस जनजाति द्वारा ऋतु प्रवास किया जाता है? तो सी भोटिया द्वारा किया जाता है, ठीक है। सोमनाथ मासी मेला उल्लासपूर्वक किस राज्य में मनाया जाता है? तो ए उत्तराखंड में मनाया जाता है। किंगरी बिंगरी नीति, सैल साल और धर्मा उत्तराखंड की क्या है? तो ये सब क्या है? ये दर्रे हैं, ठीक है। ये सारे क्या हैं? दर्रे हैं। अस्थायी जनगणना रिपोर्ट 2011 के अनुसार उत्तराखंड के किस जिले में प्रति 1000 पुरुष पर महिलाओं की संख्या सबसे अधिक थी? तो ये अल्मोड़ा में थी, ठीक है। उत्तराखंड में निम्नलिखित में से कौन विश्व धरोहर स्थल घोषित है? तो ऑप्शन सी इसका आंसर सही होगा, नंदा देवी बायोस्फीयर जो है विश्व धरोहर में स्थित है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। काबा क्या है? तो काबा एक मुस्लिम पवित्र स्थल है, ठीक है। कहाँ पर? जहाँ पे हज बोलते हैं जिसको, तो ये वहीं पे एक काबा जगह पे जाते हैं उसको, ठीक है। आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार मठ कौन से हैं? तो जोशी मठ है, एक द्वारका है, पुरी है और श्रृंगेरी है, ठीक है। ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग शोध संस्थान निरी का मुख्यालय स्थित है, तो कहाँ पर है? ये नागपुर में है, ठीक है। निम्नांकित में से कौन सा एक वायुमंडल के ओजोन परत की मोटाई नापने वाली इकाई है? ठीक है, तो ये डॉब्सन के द्वारा नापी जाती है, ठीक है। ओजोन परत अवस्थित है तो समताप मंडल में अवस्थित है ओजोन परत।
स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के प्रथम जो वित्त मंत्री कौन थे? श्री गुलजारी लाल नंदा, जॉन मैथाई और श्री कृष्णमाचारी और श्रीमती सरोजनी नायडू। तो इसमें से कोई ऑप्शंस नहीं है। जो स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री थे आर.के. षण्मुखम ये थे, ठीक है, आर.के. षण्मुखम थे प्रथम मंत्री। आगे बढ़ेंगे। हरित क्रांति, वन सेकेंड, हरित क्रांति में प्रयुक्त मुख्य पादप फसल कौन सा था? तो ऑप्शन डी होगा मैक्सिकन गेहूं, ठीक है। और मैक्सिकन गेहूं के लिए इनका जनक जो है नॉर्मन बोरलॉन्ग को माना जाता है इसी के लिए। और इंडिया का जो है हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? तो MS Swaminathan को माना जाता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। हाँ, समेकित बाल विकास सेवाएं नामक कार्यक्रम आरंभ हुआ था तो 1975 में आरंभ हुआ था ये। आगे बढ़ेंगे। किस प्राचीन भारतीय पुस्तक का 15 भारतीय एवं 4 विदेशी भाषाओं में अनुवाद किया गया है? तो किसका किया गया है? तो ये पंचतंत्र का किया गया है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। पुस्तक भारत की दूसरी स्वतंत्रता का लेखक कौन है? तो लोकनायक जयप्रकाश नारायण इसके जो है लेखक है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। तो 150 क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। I hope session आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे और नए आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। Thank you so much.